हेलो फ्रेंड, मैं Sanjay Gop स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड, रेलवे भर्ती बोर्ड के द्वारा NTPC का जो रिफंड का लिंक था वो एक्टिवेट हो चुका है, ठीक है। आज से ग्यारह बजे से आप एक्टिवेट उसको हो चुका है। आप अपना जो है बैंक डिटेल को फिल कर सकते हैं या मॉडिफिकेशन आपको अगर उसमें कुछ चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। नहीं तो आपने जो ऑनलाइन के टाइम में आपने जो बैंक का डिटेल दिया था, ठीक है, या जिस एटीएम कार्ड से आपने पैसे का पेमेंट किया था उसी एटीएम में या उसी बैंक के अकाउंट में आपका जो है वो पैसा रिफंड हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको इसको मॉडिफिकेशन करना है तो मॉडिफिकेशन लिंक जो है वो ओपन हो चुका है। तो मैं उसमें जो है आपको इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको जो है जो है मॉडिफिकेशन करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, click here to viewed update if required bank detail against C E N zero one दो हज़ार उन्नीस NTPC, ठीक है। तो फ्रेंड, इसमें कहा गया कि अगर आपने जो अपडेट कर दिया है तो उसके लिए भी आप देख सकते हैं, और अगर आपको कोई ज़रूरत है उसमें मॉडिफिकेशन करने का, कोई अपडेट करने का, तो आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसमें इस वीडियो में आपको जो है अपडेट करना बताऊंगा कि कैसे अपना बैंक डिटेल को जो है वो अपडेट कर सकते हैं इसमें, और उसमें रिफंड आप पा सकते हैं, जिसमें S T S C candidate के लिए अढ़ाई सौ रुपये का जो रिफंड है वो आएगा, बाकी कैंडिडेट के लिए चार सौ रुपये का इसमें रिफंड आएगा। कुछ बैंक चार्ज इसमें कट जाता है, लाइक दस रुपये का टाइप पे कट जाता है, तो आपको जो है वो तीन सौ नब्बे रुपये बैंक के अकाउंट में आ जाएंगे दस दिन के अंदर में, ठीक है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि क्या इसमें डिटेल को फिल करना रहता है, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिए, इसमें सारा आपको समझ में आ जाएगा एक ही वीडियो में कि कैसे आप बैंक डिटेल को फिल कर सकते हैं। अगर कोई गलती उस टाइम में हुआ है, अगर ऑनलाइन करते टाइम अगर किसी और के एटीएम से आपने अगर पैसे का ट्रांजैक्शन किया है, ठीक है, तो ये आपका पैसा जो इसमें रिफंड होगा वो उसी अकाउंट में चला जाएगा, ठीक है। इसीलिए सबसे पहले जो उन कैंडिडेट के लिए बता देना चाहता हूँ जो कैफ़े से कराते हैं, तो कैफ़े वाला जो है बहुत कोई अपना अकाउंट से पैसे को जो है ट्रांजेक्शन कर देता है, फ़ी को पेमेंट कर देता है, तो उसी में रिफंड हो जाएगा। इसीलिए अपना बैंक डिटेल को वेल कैंडिडेट अवश्य जो है वो ज़रूर से अपडेट कर ले। तो चलिए इसमें देखते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड यहाँ पे आपको जो है अपना रोल नंबर जो है वो देना होता है, ठीक है। उसके बाद आपको जो है इसमें डेट ऑफ बर्थ, फिर एक OTP आपको सेंड किया जाता है अपने मोबाइल पे, रजिस्टर मोबाइल नंबर पे। उसको फिल करने के बाद आपको ये जो यहाँ पे इमेज शो हो रहा है इसको यहाँ पे मार्क्स और टेक्स्ट को यहाँ पे भरना है। उसके बाद आप लॉगिन कीजिएगा तो आपको उसमें पता चल जाएगा कि डिटेल आपने क्या भरा था और आपको उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करना है या नहीं। और फ्रेंड, रेलवे ने यहाँ पे एक हेल्प डेस्क का यहाँ पे एक दे रखा है, ठीक है। इसमें आपको सारा क्वेश्चंस का आपका जितने भी क्वेश्चन आएंगे मन में, ठीक है, उसका सारा कुछ यहाँ पे डाउट क्लियर किया गया। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को जरूर से सारा कैंडिडेट देख ले क्या इसमें क्या हेल्प डेस्क में क्या दिखाया गया है, ठीक है। तो इसमें फ्रेंड देखिए क्वायरी कुछ यहाँ पे है, ठीक है। जैसे कि सबसे ज़रूरी यही चीज़ है कि how will I know if I am eligible to submit my bank account detail, ये मैं कैसे जान सकता हूँ कि क्या मैं एलिजिबल हूँ बैंक डिटेल को फिल करने के लिए। तो इसमें देखते हैं क्लिक करके कि इसमें क्या जो है आता है रिप्लाई। तो देखिए फ्रेंड, रेलवे की ओर से यहाँ पे रिप्लाई जो है वो आ चुका है। क्या लिखा है देखिए, candidate who had attend the first stage CBT of RRB C N zero one दो हज़ार उन्नीस NTPC are only eligible to log in and submit the bank account detail for refund of exam fees as per para seven point zero of C E N zero one दो हज़ार उन्नीस। Candidate who got their admit card for CBT but not appear for exam are not eligible, ठीक है, to submit bank account detail and hence to eligible to post any query to the help desk. तो फ्रेंड इसमें कहा गया कैंडिडेट का रिफंड उन्हीं लोगों को मिलेगा, उन्हीं कैंडिडेट को मिलेगा जिन्होंने सी बी टी वन का एग्ज़ाम दिया है, ठीक है, ऐसे कैंडिडेट को नहीं मिलेगा जिनका एक्टिव एडमिट कार्ड जो जारी किया है और आपने डाउनलोड भी किया है लेकिन एग्ज़ाम देने आप नहीं गए। तो सीधी सी बात है, जिन कैंडिडेट जो कैंडिडेट एग्ज़ाम देने नहीं गए हैं उनका यहाँ पे रिफंड नहीं हो सकता और आप उसको जो है अपडेट भी नहीं कर सकते बैंक डिटेल को, ठीक है। तो ये डाउट क्लियर हो गया होगा। बहुत से कैंडिडेट ऐसे होंगे जो एग्ज़ाम देने नहीं गए हैं, ठीक है, तो उनको जो है रिफंड नहीं मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या देख लीजिए, I have not received OTP in my mobile email, how can I log in to enter my bank account detail. तो फ्रेंड ये प्रॉब्लम जो है बहुत से कैंडिडेट का है कि मोबाइल में वो लोग अब लॉगिन करने जैसे ही जाते हैं तो उनको OTP नहीं आता मोबाइल में। हो सकता है उनका मोबाइल नंबर चेंज हो गया हो या ईमेल चेंज हो गया हो या किस अदर प्रॉब्लम की वजह से जो है उनको OTP नहीं मिल पाता, जिससे कि वो आगे की प्रोसेस नहीं कर पाते, ठीक है। तो इसमें सारा बताया गया है कि कैसे जो है आपको करना है इसमें। तो चलिए इसको क्लिक करके इसका आंसर देख लेते हैं क्या दे रहा है यहाँ पे रेलवे। तो देखिए friend, an OTP was send to your mobile number email ID through which you register of RRB C E N zero one दो हज़ार उन्नीस N T P C while filling online application form. तो आपने यहाँ पे एक OTP सेंड किया जाएगा आपके रजिस्टर मोबाइल पे जिस और ईमेल आईडी पे, दोनों पे, जो आपने फॉर्म फिलिंग के टाइम में दिया था, ठीक है। If you had not received the OTP, click the not received OTP check box, you will be promoted to enter your matric roll number and father's name as enter during registration. Enter all the required field to submit to the process to process proceed from. ठीक है। तो फ्रेंड इसमें कहा गया है कि अगर आपको जो है OTP नहीं मिल पा रहा, ठीक है, तो आप जो है नॉट रिसीव्ड OTP वाले चेक बॉक्स में वहाँ पे कोना पे दिया हुआ था, मैं दिखाऊंगा उसको आगे में, तो उसमें लिखा हुआ था नॉट रिसीव्ड OTP, तो उसको आपको जो है क्लिक करना है। तो उसके बाद आपको जो उसमें मैट्रिक का रोल नंबर का ऑप्शन खुलेगा और फादर्स नेम का, ठीक है। तो आप अपना मैट्रिक के रोल नंबर को और फादर्स नेम को इंटर करके आपका जो है आगे का प्रोसेस इसमें कर सकते हैं। और ईजिली है ये, सबसे आसान यही वाला लगेगा। अगर आप OTP आपको नहीं आता मोबाइल पे या वो मोबाइल नंबर आपका खो गया है या बंद हो गया है, तो आप जो इस माध्यम से जो इस तरीके से अपने बैंक डिटेल को वो फिल कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, थर्ड में है, could I could not log in as I keep getting the alert saying invalid login candidate, ठीक है, how do I proceed. Friend इसमें कहा गया कि मैं लॉगिन करना चाह रहा हूँ, ठीक है, लेकिन इसमें जो है इनवैलिड दिखा रहा है, बहुत से कैंडिडेट का ये डाउट होता होगा। तो चलिए देखते हैं इसका क्या रिप्लाई जो है रेलवे ने दिया दे के रखा है इस क्वेरी में। तो फ्रेंड इस बता दें कि इस क्वेरी में सारा जो क्वेश्चन होता है, मतलब सारा जो प्रॉब्लम होता है कैंडिडेट को फेस करना पड़ता है बैंक डिटेल भरते टाइम, ठीक है, तो वो सारा कुछ इसमें क्वेरी दिया गया है, सारा इंपॉर्टेंट है। तो आप सबसे पहले इसको चेक कर लीजिएगा तो आपको कोई भी डाउट नहीं होगा और आप इस वीडियो को भी के माध्यम से जो आपको पता चल जाएगा कि स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे फिल करना है, ठीक है। तो इसमें क्या रिप्लाई दिखा देखिए, प्लीज़ इंटर your पंद्रह digit roll number as seen in the C B T one C B T admit card of R R C, ठीक है, R R B C E N zero one दो हज़ार N T P C. Even after entering the all required detail correctly, if you are not able to log in, make sure you appeared for the CBT only. CBT attend candidate are eligible to log in. तो फ्रेंड इसमें कहा जाए कि अगर आप रोल नंबर इंटर कर रहे हैं फिर भी अगर आप लॉगिन आप नहीं हो पा रहे हैं तो एक बार जो अपना रोल नंबर जो है उसको फिर से पंद्रह डिजिट का रोल नंबर जो आपका है वो उसको लॉगिन करके देखिए। अगर फिर भी आप जो है नहीं कर पा रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि आपने सी बी टी वन का एग्ज़ाम नहीं दिया, ठीक है। मतलब यहाँ पे सीधा सी बात है कि सी बी टी जो कैंडिडेट दिए हैं उन्हीं को यहाँ रिफंड होगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए प्रॉब्लम मेरे हिसाब से, ठीक है।
कि जो लोग एग्जाम दिए उनका यहाँ पे बैंक डिटेल फिल नहीं होगा, ठीक है, होगा, जिन्होंने एग्जाम दिया है उनका यहाँ पे बैंक डिटेल फिल जरूर होगा, ठीक है। चौथा क्वेश्चन क्या देखिए, will my account be created with the refund amount immediately once I submit the bank detail. क्या मैं बैंक डिटेल सबमिट कर दूंगा तो इमीडिएटली वो मेरा अकाउंट में क्रिएट हो जाएगा रिफंड का पैसा? तो देखिए क्या कहा है इसमें रेलवे। तो फ्रेंड इसमें कहा गया कि no, the refund process will not be intimated instantly. ये आपका जो रिफंड का प्रोसेस है वो तुरंत नहीं होगा। Once you submit the detail you need to wait some for time to get the refund credit in your account. Also the refund will be created only if the bank account detail entered by you are valid and correct. तो फ्रेंड इसमें कहा गया कि नहीं, बहुत जल्दी जो इंस्टेंटली आपको जो रिफंड जो है वो पैसा नहीं होगा, रिफंड इंस्टेंटली नहीं होगा, आपको इसमें कुछ टाइम का वेट करना पड़ सकता है, ठीक है। और ये उन्हीं कैंडिडेट के लिए है, उन्हीं कैंडिडेट का होगा रिफंड जो सही सही बैंक डिटेल जो है वो प्रोवाइड कराएंगे और उनका जो बैंक डिटेल होगा वो वैलिड होगा, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन क्या है देख लीजिए। पांचवा क्वेश्चन है, if I had entered my bank detail wrong and submitted can I correct it. ये जो है देख लीजिएगा फ्रेंड, आप लोग बहुत अच्छे से इसको ध्यान से भरिएगा। इसमें पूछा गया कि क्या मैं कोई गलती अगर भर देता हूँ बैंक डिटेल फिल करते टाइम को कोई गलत डिटेल भर देता हूँ तो क्या मैं उसको सही कर सकता हूँ। तो देखिए इसका क्या रेलवे ने रिप्लाई दे रखा है। तो इन्होंने कहा है you no you can not once you submit the bank detail if can not change and modified. तो फ्रेंड बहुत ध्यान से भरिएगा आप लोग, क्योंकि एक बार आप अगर गलत डिटेल इसमें भर दीजिएगा ना तो ये आपका जो है आप उसको आपको दोबारा आप इसको मॉडिफाइड या आपको सुधार नहीं सकते, करेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। You have to be more careful and entering the details and check checking your detail in the preview screen before submission. तो फ्रेंड आपको जो है इसमें डिटेल भरिएगा, उसके नीचे एक प्रीव्यू का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, प्रीव्यू, तो उसको आप देख लीजिएगा, उस टाइम तक आप चेंज कर सकते हैं। प्रीव्यू में आप देखिएगा अगर आपका कोई डिटेल गलती है या कोई मिसमैच कर रहा है तो आप उसको दोबारा से भर लीजिएगा तो चलेगा, लेकिन एक बार अगर आप सबमिट पे क्लिक कर दिए तो दोबारा उसको जो है करेक्ट नहीं कर सकते हैं, उसको दोबारा आप चेंज मॉडिफाइड नहीं कर सकते। तो इसमें क्या लिखा है, also the refund will be created only if the account detail are valid, और अकाउंट डिटेल अगर सही दिए हैं तो ही वो रिफंड का पैसा जो है आपको बैंक डिटेल में जाएगा, ठीक है, बैंक अकाउंट में जाएगा। छठा क्वेश्चन क्या है देखिए, I have already enter the bank account detail in my application during registration. मैंने जो है अपना बैंक डिटेल रजिस्ट्रेशन के टाइम में ही फिल कर दिया, मतलब जब 2019 में फॉर्म भरा रहा था उसी टाइम मैंने फिल कर दिया, ठीक है। Is it mandatory to fill the details now, तो अभी क्या ज़रूरी है उस फॉर्म को फिल करना। तो देखिए क्या लिखा है इसमें, तो इसमें लिखा है yes if you had attend the C B T one first stage of RRB C N zero one दो हज़ार उन्नीस N T P C, it it mandatory to submit your bank details now even though you fill the application during registration, the refund amount will be created only the account detail you fill now based on the correctness and the detail to the detail. तो फ्रेंड इसमें कहा गया कि हाँ अगर आप जो है उस टाइम भी दिए फिर भी आपको जो है वो अभी बैंक डिटेल आपको जो है वो फिल करना ही पड़ेगा, आपको अभी बैंक डिटेल अपना प्रोवाइड कराना पड़ेगा, क्योंकि अभी आप जो प्रोवाइड कराइएगा उसी पे आपका रिफंड का पैसा जाएगा, मतलब आपका जो रिफंड होगा वो आपको जाएगा। बता दें फ्रेंड इसमें जो है तीन सौ नब्बे रुपये के आसपास आपका रिफंड हो जाएगा। चार सौ रुपये बोला जाता है कि रिफंड होगा तो दस रुपये इसमें बैंक का चार्ज लग जाता है, जिस कारण से आपका जो है अकाउंट में तीन सौ नब्बे रुपये ही होगा और एस टी एस सी के लिए शायद दो सौ पचास रुपये का इसमें जो है रिफंड होगा, ठीक है।
तो इसको चलिए एक बार देखते हैं कि इसमें और क्या इसमें दिया गया, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे रोल नंबर का सेशन खुल गया, तो इसमें मैं रोल नंबर जो है वो इंटर कर देता हूँ, ठीक है। रोल नंबर इसमें इंटर कर देता हूँ, डेट ऑफ बर्थ मैं इंटर कर दूंगा, फिर मुझे OTP आएगा। और OTP अगर आप फ्रेंड भूल गए, मतलब OTP आपका नहीं आता है, मतलब अगर आपका मोबाइल नंबर खो गया हो या चेंज हो गया, तो आप जो है नॉट रिसीव्ड OTP पे क्लिक कीजिएगा, तो आपका जो है वो फादर्स नेम का कॉलम खुलेगा और आपका जो है मैट्रिक का रोल नंबर का कॉलम खुलेगा। तो दोनों को भर के भी आप जो है आगे की प्रोसेस कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम डिटेल को फिल करके आपको दिखाते हैं। तेईस ग्यारह ninety four twenty three zero zero three four. तो चलिए कैप्चा कोड जो है उसको भर देते हैं। तो क्या है इसमें, nine V nine eight six seven, ठीक है। देखिए फ्रेंड ये जो है खुल गया है बैंक डिटेल, मैंने जो भरा डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद मैंने मैट्रिक के रोल नंबर से ही गया, ठीक है। मेरा चूँकि मेरा OTP नहीं आया, ठीक है। तो इसमें देखिए उसको आप ओपन कीजिएगा, उसके बाद ये आपका account holder name, IFSC code आपको डालना है, बैंक का अकाउंट नंबर डालना है, आपको जो दोबारा से बैंक अकाउंट नंबर डाल के आपको कॉन्फिगर करना है, फिर आपको ब्रांच नेम डालना है, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा तो आपकी इसमें आगे का प्रोसेस होगा, ठीक है। चलिए तो उसको भी इसके दिखाते हैं आपको। तो चलिए फ्रेंड मैंने जो है सारा डिटेल जो है फिल कर दिया है, ब्रांच नेम तक आप देखे होंगे, ब्रांच का मैंने अकाउंट नंबर डाला, फिर ब्रांच का नेम इसमें मैंने डाल दिया है। उसके बाद इसको नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो इसमें आगे का प्रोसेस होगा। तो चलिए नेक्स्ट पे क्लिक करके इस पर देखिएगा, ठीक है। डिक्लेरेशन है ये फॉर्म कि सब सही से मैंने भरा है, फिल किया है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म एंड सबमिट पे करना है। उसके बाद आपका जो है ये कॉलम खुलेगा और आप इसमें भी एक बार जो है चेक देख सकते हैं, यहाँ पे bank detail successfully saved, saved successfully, ये यहाँ पे आप यहाँ पे एक बार चेक कर लीजिएगा कि हाँ सारा सही है। तो ये फ्रेंड इसके यहाँ पे आप आ जाइएगा, इसके बाद आप जो है इसको करेक्ट नहीं कर सकते या कोई इसमें चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। आपका बैंक डिटेल इस तरह से सेव्ड सक्सेसफुली हो जाएगा, सक्सेसफुली सेव्ड हो जाएगा और इसी में आपका जो है रिफंड का पैसा आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया और सारा जानकारी आपको यहाँ से मिल गया होगा। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे फ्रेंड नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपसे पल पल की रेलवे अपडेट ना छूटे। चलिए फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।